Welcome to all in this video. आप सभी का आज के इस वीडियो में स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक है time management. आज हम पढ़ेंगे the four quadrant of time management. Friends, time management start करने से पहले सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि time management क्यों ज़रूरी है। जो लोग नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं या जो बिजनेस करते हैं, जिनकी एक एक मिनट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और जो नॉर्मल लोग, टाइम एक ऐसी चीज़ है, चाहे वो नौकरी करते हों चाहे नौकरी नहीं करते हों, सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जनरली होता क्या है कि जो लोग बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, उनकी ज़िंदगी इतनी बिजी हो जाती है कि वो कोई भी काम टाइम पे नहीं कर पाते। और जनरली उनके साथ ये भी होता है कि जो काम ज़रूरी था वो छूट गया और जो ज़रूरी नहीं था उन्होंने कर लिया। टाइम निकलने के बाद उनको याद आता है, अरे यार शिट, ये काम छूट गया मेरा, मुझे तो ये काम करना था। इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनके सामने आती रहती है। अब हम देखेंगे कि इस टाइम को कैसे मैनेज करें और हमारा कोई भी काम ना छूटे, हम सभी काम को सही समय पर कर सकें। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप time management के चारों क्वाड्रेंट इन सभी को समझें। जो फोर क्वाड्रेंट हैं time management के, उनको आप समझिए। तो सबसे पहला जो क्वाड्रेंट है अर्जेंट एंड इम्पोर्टेंट, पहला, दूसरा not urgent and important, और तीसरा अर्जेंट एंड नॉट इम्पोर्टेंट, चौथा not urgent and not important. These are four quadrant of time management. तो एक एक करके हम सभी को देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं पहला वाला, urgent and not important. Friends, सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी आप काम करते हैं, जो आपके वर्क्स हैं, उनको आप क्लासिफाइड कीजिए, आप बांटिए, कौन सा ज़रूरी है, कौन सा ज़रूरी नहीं है। उसके बाद डिसाइड कीजिए कि कौन सा काम आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। आप कैसे बांटते हैं वो हम देखते हैं। सबसे पहले लिखिए आप अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट। तो फ्रेंड्स, जो काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और महत्वपूर्ण भी है, ऐसे काम को हम सबसे पहले करेंगे। अब ऐसे काम क्या हो सकते हैं एक इंसान की लाइफ में, जैसे कोई मीटिंग करने जाना है आपको, कोई प्रोजेक्ट का वर्क है आपके सामने, या कुछ कॉल्स हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके अलावा कोई बिजनेस डील है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके बिना बहुत सारा नुकसान हो सकता है, कोई क्राइसिस हो सकती है। इसके अलावा कुछ मेडिकल इमरजेंसी हो सकती है।
कोई लास्ट मिनट चेंजेस, ऐसा कोई काम है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है चेंज करने के लिए, इस तरह का कोई काम आ सकता है। या कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस हो सकते हैं जो आपको बहुत अर्जेंट लेना है, जिसके बिना आपका काम बिगड़ जाएगा। या कोई किसी का एक्सीडेंट हो गया है, किसी का एक्सीडेंट हो गया है तो भी आपको वहाँ जाना ज़रूरी हो सकता है, ये भी एक आपके लिए इम्पोर्टेंट वर्क है। सभी के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो काम आपके लिए बहुत ज़्यादा अर्जेंट है, ज़रूरी है, और अर्जेंट के साथ ही साथ वो काम आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है, तो ऐसे काम को हमें सबसे पहले करना चाहिए। ये मैंने कुछ आपके लिए एग्जाम्पल्स दिए हैं। आपके वर्क्स कुछ अलग भी हो सकते हैं, तो आप अपने वर्क्स को इस तरह से क्लासिफाइड कर लें। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, आप अपने वर्क्स को इस तरह से लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट। हमारा जो दूसरा पॉइंट है नॉट अर्जेंट एंड इम्पोर्टेंट। ये क्वाड्रेंट में क्या होगा कि कोई काम अर्जेंट तो नहीं है लेकिन वो काम इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप दूसरे नंबर पर करेंगे। फर्स्ट आपने ये किया, सेकंड आप इसे करेंगे। इसमें क्या हो सकता है, प्लानिंग करना, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, किसी को ट्रेनिंग देने की ज़रूरत पड़ रही है, किसी चीज़ की आपको प्रिपरेशन करना है या आपको एक्सरसाइज करना है, कोई रिलेशनशिप बिल्डिंग का काम है, कोई कोचिंग करना है, कोई क्रिएटिव वर्क है। इसके अलावा आपको रिलैक्स करना है, मतलब रेस्ट करना है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में हमें वो वर्क रखना है कि जो अर्जेंट नहीं है, मतलब उनको अभी करने की ज़रूरत नहीं है, आप कल कर सकते हैं, परसों कर सकते हैं, लेकिन करना ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है। इस तरह से मैंने आपके लिए एग्जाम्पल्स लिखे हैं, आप अपने कामों को इस तरह से लिख सकते हैं। हो सकता है कि आपके जो वर्क्स हैं, आपके जो काम हैं, आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो अलग हो सकती हैं। ये मैंने अपने हिसाब से लिखा है, आप अपने हिसाब से कोई भी वर्क्स लिख सकते हैं कि आपके लिए कौन सा ज़्यादा ज़रूरी है, कौन सा ज़रूरी नहीं है। इस तरह से आप क्लासीफाइड करेंगे। तो पहला ये जो काम बहुत ज़्यादा अर्जेंट है और इम्पोर्टेंट भी है उसको आप सबसे पहले करेंगे। सेकंड में आप करेंगे जो काम अर्जेंट तो नहीं है लेकिन इम्पोर्टेंट है, तो आप वो करेंगे। अब हम देखेंगे थर्ड क्वाड्रेंट। थर्ड क्वाड्रेंट क्या है? अर्जेंट एंड नॉट इम्पोर्टेंट. अब ये क्या है कि अर्जेंट तो है, तीसरे नंबर पे जो हम काम करने वाले हैं वो उन कामों को करेंगे जो अर्जेंट है लेकिन इम्पोर्टेंट नहीं है। अब जैसे क्या हो सकते हैं ऐसे काम, पर्सनल कॉल्स, कुछ कॉल्स हो सकते हैं जो आपके लिए ज़रूरी हैं। इसके अलावा कुछ ईमेल्स हो सकते हैं, कुछ रिपोर्ट्स हो सकती हैं, कुछ पर्सनल मीटिंग्स हो सकती हैं, कुछ प्रेजेंटेशंस हो सकते हैं या कुछ एक्टिविटीज हो सकती हैं। आपके कोई भी काम, आप अपने जो काम हैं उनको आप इस तरह से क्लासीफाइड कीजिए। आपके काम कुछ अलग हो सकते हैं, उससे कोई इशू नहीं है। ये मैंने एग्जाम्पल के लिए आपके सामने लिखे हुए हैं। हमारा जो थर्ड क्वाड्रेंट है, इससे में एक डिसेप्शन हो जाता है, मतलब इल्यूजन, मतलब भ्रम हो जाता है कि ये जो काम हैं जितने भी हैं ये अर्जेंट हैं, हो सकता है कि इसके अंदर कुछ इम्पोर्टेंट हो जाए या कुछ ज़रूरी काम हमें करने को आ जाए, इस तरह से भ्रम हो जाता है। बट ये जो काम है अर्जेंट तो होते हैं बट इम्पोर्टेंट नहीं होते हैं, इसलिए हमें इन कामों को तीसरे नंबर पर रखना है। अब हम बात करेंगे लास्ट क्वाड्रेंट। लास्ट है हमारा not urgent and not important. ये चौथा जो काम है ये है, है टाइम वेस्ट क्वाड्रेंट, मतलब इससे टाइम वेस्ट होता है आपका। अब क्या है, ना तो वो अर्जेंट है और ना ही इम्पोर्टेंट है। ये जो चौथा क्वाड्रेंट है ये ना तो अर्जेंट है और ना ही इम्पोर्टेंट है, इसीलिए इनमें आने वाले जो भी कार्य हैं, जो भी हमारे वर्क्स हैं, इसे हम चौथे नंबर पर करेंगे। जैसे गॉसिप करना, मतलब बातचीत आप कर रहे हैं अपने फ्रेंड से, तो बातचीत कल भी कर सकते हैं, परसों भी कर सकते हैं। हो सकता है कुछ बातचीत तो ऐसी होती है जिनकी ज़रूरत ही नहीं है, मजाक मस्ती वाली बातचीत है, फालतू है, ज़रूरत ही नहीं है ऐसी बातों के लिए। तो ऐसे सेकंड, वॉचिंग माइंडलेस टीवी। इसका मतलब ये होता है कि टीवी जो फालतू देखी जाती है उसे नहीं देखना चाहिए। यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपसे कि टीवी नहीं देखना चाहिए, टीवी देखना चाहिए, टीवी बहुत ज़रूरी भी है जिसके माध्यम से हमें न्यूज़ मिलती है और बहुत सारी जानकारी मिलती है। लेकिन एक्सेसिव टीवी देखना बिना मतलब के, माइंडलेस, जिसका कोई मतलब ही ना निकले, ऐसे प्रोग्राम्स देखना, वो सब नहीं करना चाहिए, इससे हमारा टाइम वेस्ट होगा। इंटरनेट चलाना, फेसबुक चलाना, व्हाट्सएप चलाना, टिकटॉक चलाना, इन सभी का आप ओवर यूज़ करते हैं, ओवर यूज़ फालतू का यूज़ करते हैं, तो वो आपके लिए नुकसानदायक हो जाता है और ऐसे कामों को हम सबसे आखिरी में कर सकते हैं। इट, फेसबुक, व्हाट्सएप, इनका आप सही यूज़ करें, लिमिट में यूज़ करें तो ये ठीक है, लेकिन इसका एक्सेसिव यूज़ करना, ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करना, ये नुकसानदायक हो जाता है। सभी का एक्सेसिव यूज़ करना, ओवर यूज़ करना हेल्थ के लिए नुकसानदायक है। These are इस, ये आपकी हेल्थ के लिए हार्मफुल है, मतलब नुकसानदायक है। तो इन सभी कामों को आप सबसे आखिरी में कीजिए। फ्रेंड्स, इस तरह से आप time management के अंतर्गत आप अपने टाइम को बांट लीजिए आप अपने time management के अंतर्गत आप अपने टाइम को बांटिए कि हमारी लाइफ में कौन सा काम ज़रूरी है, कौन सा काम ज़रूरी नहीं है, कौन सा ज़्यादा ज़रूरी है, कौन सा काम बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आप जब ऐसे बांट लेंगे अपने टाइम को, अपने कामों को, तो कोई भी काम आपका छूटेगा नहीं और आप सभी कामों को सही समय पर फिनिश करेंगे। भाई अगर आपके साथ ऐसा होता है कि कभी-कभी आपका जो इम्पोर्टेंट वर्क है जो आपको करना था आप करना भूल जाते हैं, या आप, आपके पास टाइम नहीं रहता है कि टाइम ख़त्म हो गया, इस काम को करना था हम भूल गए, टाइम नहीं बचा, तो ये जो इशू हैं आपकी लाइफ से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको time management अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर सेंड कर सकते हैं।